वृक्ष लगाना है तो कौन सा लगाना है जिससे किसानों को आमदनी भी बढ़े, कार्बन भी कम हो और उसका इंडस्ट्रियल यूज भी हो। ये वृक्ष है बांस, मराठी में हम इसे बांबू कहते हैं। बांबू मिशन मंत्री जी हमने महाराष्ट्र में उसको बहुत ही प्राथमिकता दी है। मोदी जी भी हमेशा कहते हैं कि बांस एक खा-, खास घास है। बांबू अभी बांस नहीं, घास है। और इसलिए ये बांस से 2000 प्रकार की वस्तुएं बनती है। उससे अभी मुझे भी नहीं मालूम था, ये पाशा पटेल जी ने ये सब बताया। बांस, उससे सब्जी बनती है, अचार बनता है, मुरब्बा भी बनता है, राइस बनता है और राइस बनाने का बर्तन भी बनता है। खाने का बर्तन, खाने का चम्मच भी बांस का होता है और खाने के बाद ब्रश भी बांस का मिलता है। ये आप सबको बताओ जरा इनको आज क्या-क्या बनाते हो। इथेनॉल ईंधन भी बांस से बनता है, कपड़े और घर के कपड़े और घर भी बनता है। यानी रोटी, कपड़ा और मकान बनाने की ताकत बांस में है। एक व्यक्ति को साल भर में 280 किलो ऑक्सीजन लगता है और बांस का एक पौधा 320 किलो ऑक्सीजन देता है। आज हमारा सबसे बड़ा दुश्मन कार्बन है और बांस दुनिया के सभी वृक्षों से 35% अधिक कार्बन सोखता है, एब्सॉर्ब करता है और टेम्परेचर भी कम करता है। यानी आम के आम और गुटले को दाम भी। इसलिए हमारी सरकार ने ग्रीन गोल्ड बांबू 21 लाख हेक्टर में जमीन पर लगाने का फैसला किया। एक हेक्टर बांस लगाने के लिए किसान को हमारी सरकार 7 लाख रुपया सब्सिडी दे रही है एक हेक्टर को। कार्बन फुटप्रिंट को कम करने के लिए शिरडी और मुंबई सहित सभी एयरपोर्ट पर स्टील और अन्य धातुओं के बजाय बांस का उपयोग पर जोर देने की भी योजना हमारी सरकार ने बनाई हुई है। हमारे साथी पाशा पटेल जी इस क्रांतिकारी काम में महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं। हमारे कृषि मंत्री भी बहुत ही ध्यान दे रहे हैं। हाल ही में थर्मल पावर प्लांटों में बायोमास का उपयोग करने का निर्देश हमारी सरकार ने दिया हुआ है। इसके लिए राज्य में बांस खेती मिशन की भूमिका उपयुक्त रहेगी।
अब तक चार क्रांतियां हुई है, औद्योगिक क्रांति, हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, सूचना क्रांति। अब ग्रीन गोल्ड क्रांति होने जा रही है और इसलिए हमें सबने, मैं इसलिए हमारे केंद्रीय मंत्री जी से कह रहा था कि बांबू को हमें प्रमोट करना और केंद्र सरकार ने भी इसे प्राथमिकता देने की आवश्यकता है।